नमस्कार। ग्रामीण अर्थव्यवस्था को गति देने और युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए भारत सरकार ने Pradhanmantri Matsya Sampada Yojana की शुरुआत की कि किस तरह से ग्रामीण युवा अपने गाँव में ही स्वरोजगार स्थापित करें और दूसरे को भी रोजगार दें। तो Pradhanmantri Matsya Sampada Yojana है क्या, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं और सरकार किस तरह से सहायता दे रही है, इन तमाम बिंदुओं पर जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ हैं मत्स्य विभाग वाराणसी की मुख्य कार्यकारी अधिकारी श्वेता सिंह। श्वेता जी, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
जी।
मत्स्य पालन जो कि हमारा पुराना व्यवसाय रहा है और सरकार इस समय काफ़ी जोर दे रही है कि कम से कम ग्रामीण युवा इस तरफ अग्रसर हों, तो ये Pradhanmantri Matsya Sampada Yojana है क्या?
जी नमस्कार। पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Pradhanmantri Matsya Sampada Yojana जो है ये आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत ही आ, हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं इनके द्वारा ये शुरुआत की गई थी। 2020 10 सितंबर 2020 को ये शुरू हुआ और ये पाँच वर्ष के लिए शुरू किया गया था ताकि जो मत्स्य पालक पहले से काम कर रहे हैं उनको एक एक संगठन में लाकर एक उनको जानकारी प्रदान करके ताकि वो अपने रोजगार को बेहतर बना सके और ज़्यादा से ज़्यादा मत्स्य उत्पादन का लाभ ले सकें।
हम्म। मतलब वो जो मत्स्य पालन का तरीका है एक तरह से वो आधुनिक तरीके से करें और व्यावसायिक रूप से करें।
हाँ, दोनों चीज़ को समाहित करते हुए।
हम्म।
जैसे जो पालन होता है वो बेसिकली जैसे गाँव में होता था, पहले गाँव में तो ग्राम समाज के तालाब होते थे, तालाबों में मत्स्य पालन होता था, यानी कच्चे तालाबों में।
हम्म। हम्म।
इसके साथ साथ आधुनिकीकरण को जोड़ते हुए, टेक्नोलॉजी को जोड़ते हुए, ताकि मोर मोर क्रॉप पर ड्रॉप एक हमारा एक इसमें टैग है जिसमें कि कम से कम पानी में ज़्यादा से ज़्यादा मछलियों का उत्पादन हो सके, हाई डेंसिटी में उत्पादन हो सके।
हम्म हम्म। हम्म। मतलब एक तरह से जलीय कृषि को बढ़ावा भी देना है।
जलीय कृषि को बिल्कुल बढ़ावा देना ताकि मत्स्य पालन और जलीय कृषि को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाया जा सके। तो ग्रामीण अंचल के साथ साथ शहरी क्षेत्र में भी इसका पुरजोर विकास हो, लोगों को जानकारी हो सके।
हम्म हम्म।
तो इसमें आधुनिक जो मान्यताएँ हैं जो कि बाहर से आई हुई हैं उनको भी किस तरीके से बढ़ाते हुए जो युवा हैं, जो नए लोग हैं, वो किस तरह से इस पर काम कर सकें।
हम्म। मतलब मॉडर्न टेक्नोलॉजी के थ्रू जो है वो अपना जो मत्स्य का व्यवसाय है वो अगर करेंगे तो बस की जो उनकी उत्पादन है, उत्पादक क्षमता है वो बढ़ेगी।
जी जी। जी बिल्कुल।
तो आ, मैडम सरकार जो है इसमें किस तरह से सहायता कर रही है?
हाँ, सरकार जो है यहाँ पे अनुदान राशि प्रोवाइड करती है।
हम्म।
यहाँ पे अनुदान राशि जो है लाभार्थी अंश जो है वो बेसिकली जो लगाना पड़ता है वो
पच्चीस प्रतिशत प्रतिशत में है या?
नहीं, चालीस प्रतिशत सामान्य वर्ग के लिए और साठ प्रतिशत जो है वो महिला वर्ग और एससी समूह के लिए है।
हाँ।
जो भी उसमें योजनाएँ हैं वो हमारी दस हज़ार रुपये से लेके साढ़े छः करोड़ रुपए तक का प्रोजेक्ट इस समय चल रहा है, जिसमें सभी योजनाओं में साठ प्रतिशत महिलाओं और एससी के लिए है और पुरुषों के लिए जो है वो चालीस प्रतिशत अनुदान राशि है।
हम्म हम्म। मतलब जो सब्सिडी है, एक तरह से अनुदान है, वो चालीस प्रतिशत सामान्य जो कैटेगरी है उनके लिए है और साठ परसेंट वो महिला और अनुसूचित जनजाति के लिए है, उनके लिए मतलब सरकार अनुदान देती है।
जी। जाति और जी जी बिल्कुल।
तो अनुदान कैसे देती है, कैश के रूप में या सीधे उनके खाते में?
डीबीटी खाते में जाती है।
हम्म।
वो हमारा जो भी कार्यक्रम है वो बैक एंडेड प्रोसीजर है, मतलब कि पहले लाभार्थी को अपना अंश लगाना पड़ता है, काम की शुरुआत करनी पड़ती है और उसके बाद किश्तों में, चूँकि ये केंद्र सरकार और राज्य सरकार के के द्वारा दी जाती है, जो भी राशि होती है वो चाहे चालीस प्रतिशत हो या साठ प्रतिशत हो, उसमें भी केंद्र सरकार का और राज्य सरकार का अंश होता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
जैसे कि अगर साठ प्रतिशत धनराशि अनुदान दी जा रही है तो उसमें भी उस साठ परसेंट का साठ परसेंट जो है वो केंद्र सरकार देती है और चालीस परसेंट राज्य सरकार वहन करती है, तो वो किश्तों में दी जाती है।
हम्म हम्म।
लेकिन ये बैक एंडेड प्रोसेस है, तो इसलिए पहले लाभार्थी को अपना अंश लगाना पड़ता है, उसके बाद किश्तों में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के द्वारा होता है तो वो उनके खाते में जाती है।
हम्म हम्म। अच्छा, ये जो नए तालाब हमारे जो मत्स्य पालक बंधु अगर खोदेंगे उनके लिए योजना है।
जी बिल्कुल, इसमें बहुत सारी योजनाएँ, जैसे कि इसमें तीन कैटेगरी में हम इसको बांट सकते हैं।
हम्म हम्म।
उत्पादन और उत्पादकता को बढ़ाने की दृष्टि से, टेक्नोलॉजी को जोड़ते हुए उसे अडॉप्ट करते हुए उसको किस तरीके से बढ़ाया जाए, और पोस्ट हार्वेस्टिंग मैनेजमेंट, मतलब जब हम हार्वेस्टिंग कर ले रहे हैं मछली की तो फिर उसके बाद क्या कर सकते हैं, मतलब तालाब को खोदने से लेकर बाज़ार में बेचने तक की सारी योजनाएँ इसमें समाहित हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जैसा कि मैंने बताया कि दस हज़ार रुपये से लेके ये आ, आ, आपका साढ़े छः करोड़ रुपए तक का प्रोजेक्ट इसमें लॉन्च किया गया है। तो जैसे उत्पादन और उत्पादकता की बात करें तो इसमें निजी तालाब निर्माण और निवेश, ये सात लाख रुपए का प्रोजेक्ट है।
हम्म।
निजी तालाब निर्माण, अगर अपनी ज़मीन पे कोई तालाब बनाना चाहता है तो उसमें पॉइंट टू हेक्टेयर उसकी ज़मीन कम से कम होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा दो हेक्टेयर एक बेनिफिशरी के लिए। अगर वो तालाब का निर्माण करता है तो ये मान के चलते हैं कि एक हेक्टेयर बनाने के लिए उसे सात लाख रुपए लगेंगे, उस पर उसी हिसाब से सब्सिडी होगा जैसा कि लाभार्थी, अगर वो महिला पुरुष वो किस कैटेगरी में है।
हम्म हम्म हम्म।
और उसके साथ साथ उस निर्माण पे चार लाख का निवेश।
अगर वो मतलब एक हेक्टेयर का तालाब है तो सात लाख रुपया वो आप लोग निर्धारित किए हैं मैक्सिमम, और उसमें अगर वो अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति की अगर महिला कैटेगरी है तो साठ परसेंट तक अनुदान है, बाकी वो पैसा अपना लगाएगा।
हाँ जी, मैक्सिमम एक जी, अपना लाभार्थी को लगाना है।
और सामान्य में वो चालीस परसेंट वो अनुदान है, बाकी वो साठ परसेंट अपना स्वयं लगाएगा।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये मैडम, जैसे आपने तो बात की कि ये मतलब सरकार ये अनुदान दे रही है। सबसे महत्वपूर्ण बात आती है कि वो जैसे प्रोजेक्ट कहाँ पर तैयार करें या प्रोजेक्ट बनवाने में आप लोग किस तरह की मदद करती हैं जो बेनिफिशरीज हैं?
जी, हमारे यहाँ जो पोर्टल है हमारा fisheries dot U P dot G O V dot in, ये हमारा विभागीय वेबसाइट है जिस पोर्टल पे आवेदन होता है।
हम्म।
पहले ये ऑफलाइन भी आवेदन हुआ करते थे, लेकिन ऑनलाइन आवेदन ही अब लिए जाते हैं।
हम्म।
ये ऑनलाइन आवेदन जब हो जाते हैं उसके बाद उस पर सत्यापन के द्वारा डीएलसी की बैठक के द्वारा चयन किया जाता है लाभार्थियों का। क्योंकि अब इतने ज़्यादा आवेदन आ रहे हैं, लोग थोड़े जागरूक हो गए हैं, तो अब एक इसमें एक टर्म्स और जुड़ गया है, ई लॉटरी सिस्टम।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो जब आवेदन कर दिया जाता है और चयन जो होता है वो ई लॉटरी के माध्यम से किया जाता है डीएलसी की बैठक में। जब चयन हो जाता है और एसएलएमसी की बैठक से प्रदेश स्तर पे डिक्लेयर हो जाता है कि किन लाभार्थियों को, किस आवेदक को हमने लाभार्थी मान लिया है, उनको फिर हम जानकारी देते हैं कि आपका चयन हो गया है, आप काम शुरू कराएं। तो जब वो काम शुरू कराते हैं तो हमारे क्षेत्रीय प्रभारी के द्वारा, हमारे जनपदीय कार्यालय के द्वारा उनको किसी भी तरीके की जो भी सहायता चाहिए होती है उसकी जानकारी हमारे द्वारा दी जाती है। तो जब वो जब हम उसको बताते हैं लाभार्थी को कि क्या काम करना है, तो उसमें एस्टिमेशन वैल्यू भी बताते हैं कि किस में क्या-क्या काम करने हैं, आपके कितने कितने इस पे कॉस्ट खर्च करना है और क्या-क्या काम होगा। इसके लिए एक डीपीआर, जैसा आपने कहा कि उनको बताना डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट, तो इसके लिए जो है हम खुद से उनको बताते हैं कि उसमें क्या-क्या चीज़ें ऐड ऑन करनी है, और या तो वो सीए के माध्यम से या कहीं और भी जानकारी लेके कर सकते हैं, लेकिन ये विभाग से डीपीआर उनकी तैयार करा दी जाती है।
हाँ, डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार करनी पड़ती है। मतलब उसमें आप लोग काफ़ी मदद करती हैं कि वो जो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार आ, होता है तो ये लोग कहाँ सबमिट करेंगे उसको, बैंक में या कहाँ से उनको जो एक तरह से कहा जाए कि जो शेष धनराशि है वो मिलती है?
बिल्कुल सारी मदद करते हैं उनको। ये नहीं, धनराशि तो बात की बात है, पहले ये डीपीआर इन्होंने बनाया, ये हमारे कार्यालय में, जनपदीय कार्यालय में देते हैं, और जो भी उसमें डिटेल होती हैं, जो भी कुछ उसमें ऐड करना होता है उसको हम देखते हैं कि उसमें क्या कमी रह गई है, क्या चीज़ और बढ़ाना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं जैसा कि आपने कहा, तो जैसे कि कुछ योजनाएं हैं जैसे 20 लाख के ऊपर की प्रोजेक्ट है, तो उसमें बैंक से लोन लेना कंपलसरी है कि 25% लाभार्थी अंश जो है उसका 25% वो लोन लेगा।
हम्म।
तो वो किसी भी बैंक से जाकर वो संपर्क कर सकते हैं, जिस बैंक में उनका खाता है उससे संपर्क करेंगे और वो हमें एक स्वीकृति पत्र ला के देते हैं बैंक के माध्यम से।
हम्म हम्म।
तो वो शुरू में ही जब पोर्टल पर आवेदन होता है तो वो स्वीकृति पत्र उस पर सबमिट कर सकते हैं, नहीं है तो बाद में भी वो ला के हमें काम शुरू करने के समय वो दे सकते हैं। तो इस स्वीकृति पत्र देने से होता है कि हाँ भाई आप जो है आप अपना काम करने में सक्षम हैं, या तो आप खुद भी लिख के दे सकते हैं जो लाभार्थी हैं कि आपके द्वारा जो है ये मैनेज कर लिया जाएगा।
हम्म हम्म।
तो
ये मैडम जैसे एक तो पंजीकरण की प्रक्रिया के लिए किन किन दस्तावेजों की ज़रूरत होती है और कौन लोग पात्र मतलब हो सकते हैं?
जी। जी, मत्स्य पालन करने के लिए मछुआ समुदाय के साथ साथ जो भी मत्स्य पालन कर रहे हैं वो सारे लोग हो सकते हैं।
हम्म।
जो लाभार्थी होते हैं हमारे यहाँ वो सारे जो मत्स्य पालक हैं, मत्स्य विक्रेता हैं, मछली जो है बेचते हैं, वो सारे आ गए, विपणन करते हैं।
हम्म।
इसके अलावा जो हमारे सहकारी समिति के मेंबर्स हैं वो आ सकते हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के मेंबर्स आ सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
ये सारे लोग जो हैं हमारे हो सकते हैं। जो उद्यमी हैं, आजकल नया काम करना चाहते हैं तो वो भी हमारे, हाँ, जो मत्स्य पालन हाँ कर सकते हैं, वो रजिस्ट्रेशन करेंगे हमारे पोर्टल पे जाकर, रजिस्ट्रेशन करके और उसको हमारे मेंबर बन जाते हैं वो।
हम्म। मतलब जो नया युवा है वो भी आवेदन अप्लाई कर सकते हैं। मैडम, किसी भी व्यवसाय को शुरू करने से पहले अनुभव बहुत ज़रूरी होता है, तो आप लोग तकनीकी प्रशिक्षण जो है किस तरह से देती हैं?
जी।
क्या वो प्रशिक्षण निःशुल्क होता है?
जी बिल्कुल, हमारे यहाँ जो प्रशिक्षण होते हैं वो समय समय पे दिए जाते रहते हैं।
हम्म।
ये जो कैंपों के माध्यम से हम दे सक देते हैं। इसके अलावा हमारे कार्यालय पे भी आके बहुत सारे लोग इच्छा जाहिर करते हैं कि मुझे नई जानकारी चाहिए, तो एक दो लोगों को जानकारी देना तो मतलब इस तरह से नहीं है कि बार बार दिया जा सके।
हम्म हम्म।
तो जो लोग इच्छुक होते हैं उनको बुला के हम कैंप के द्वारा भी देते हैं, या गांव में जाकर जो पहले से मत्स्य पालन कर रहे हैं तो उनको भी हम समय समय पे कैंप के माध्यम से करते हैं।
हम्म।
साथ ही विभागीय जो है ट्रेनिंग्स आती रहती हैं, एनएफडीबी के द्वारा ट्रेनिंग्स आती रहती हैं, तो उनमें भी करते हैं। जो सहकारी समिति के मेंबर्स हैं उनका भी समय समय पर ट्रेनिंग होती रहती है।
हाँ, इसलिए कि अगर उनका प्रोजेक्ट तभी सफल हो सकता है जब उसमें वो एक तरह से पूर्ण तरह से मतलब तकनीकी प्रशिक्षण ले लेंगे, अनुभव ले लेंगे, तो एक तरह से कहा जाता है कि व्यवसाय भी वो अच्छा तरीके से कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, जब कोई कार्यक्रम में शुरू करते हैं, कोई लाभार्थी हमारा नया बेनिफिशरी होता है तो उस समय भी उसको पूरी जानकारी दी जाती है और हमारे यहाँ जो भी दिक्कत आती है लाभार्थियों को तो क्षेत्रीय प्रभारी के द्वारा या स्वयं जाकर उसका निवारण करने की पूरी कोशिश की जाती है। साथ में जो ट्रेनिंग की बात कह रहे हैं आप, तो जब जैसे अलग अलग योजनाएं हैं उसमें अलग अलग रिक्वायरमेंट्स होती हैं, तो उनकी उनके लिए उनको समय समय पे एक ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज़ की जाती है, ताकि चूँकि अब नई नई योजनाएं आ रही हैं उसमें नया नया चीज़ें ऐड ऑन हो रही हैं तो वो भी बताया जाता रहता है समय समय पे।
हम्म। मैडम, एक तरह से कहा जाए कि हिंदुस्तान जो है तीसरा सबसे बड़ा मत्स्य उत्पादक देश है और काफ़ी जो है हम निर्यात भी करते हैं, तो गुणवत्ता के ध्यान में रखते हुए आप लोग इस पर किस तरह से काम कर रही हैं कि मछलियों की गुणवत्ता जो है बनी रहे?
जी। जी बिल्कुल, गुणवत्ता की जैसे आप बात कह रहे हैं तो हमारा एक मोटो भी है Pradhanmantri Matsya Sampada Yojana में कि उत्पादन और उत्पादकता को बढ़ाने के साथ साथ जो फिश सीड्स हैं, जो मछली के बच्चे हैं, उनकी क्वालिटी बढ़ाई जा सके।
हम्म हम्म।
इसके लिए हैचरी जो है, मत्स्य बीज हैचरी जो है, उनका ज़्यादा से ज़्यादा जो है लाभार्थी उसका फ़ायदा ले सकें।
जो हमारी योजना है ये 25 लाख की योजना है हैचरी के, जिसमें कि कोई भी अपना एक हैचरी बना सकता है।
हम्म हम्म।
उसके पास कम से कम दो हेक्टेयर अगर ज़मीन है, चूँकि उसमें ब्रूड स्टॉक बैंक और ब्रूडिंग पॉन्ड वगैरह बनते हैं, तो वो सारी चीज़ें लेते हुए आ, उसके अगर वो बनाता है तो एक अच्छा अगर बच्चा अगर वो क्वालिटी वाला बनाता है तो फिर लोगों तक अच्छा पहुंचेगा।
हम्म हम्म।
अगर सीड अच्छा पहुंचेगा तो फिर हमारे पास जो मछली है
मतलब अगर मत्स्य का बीज का जो चयन है वो सही जगह से करें, सही तरीके से करें तो बड़ नेचुरल है कि जो उनकी क्वालिटी है, गुणवत्ता है, वो भी बनी रहेगी, उत्पादकता भी बढ़ेगी।
सही जगह से सही तरीके से करें। जी बिल्कुल। जी। जी, इसके साथ साथ विभागीय हमारे जो हैं बहुत सारे हैचरीज़ हैं, वहाँ से भी मिलता रहता है। तो हम पूरी कोशिश हमारा विभाग कर रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मत्स्य बीज जो है अच्छी क्वालिटी के मिले, गुणवत्ता में सुधार आए और साथ साथ मत्स्य पालन में भी गुणवत्ता में सुधार आए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन मिल सके।
मैडम, पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट की भी आपने भी चर्चा की, तो जैसे मछली मारने का जो तरीका है, और मछली मारने के बाद वो किस तरह से सुरक्षित रखें जिससे कि उनको अच्छा बाजार भाव मिले।
जी, इसके लिए भी बहुत सारी योजनाएँ हैं, जैसे हमारे यहाँ कोल्ड स्टोरेज और रेफ्रिजरेटेड वाहन और इंसुलेटेड व्हीकल्स वगैरह भी हैं, ताकि जब आप बाज़ार में बेचने जा रहे हैं तो एक जगह से दूसरी जगह बेचने के लिए किस तरीके से हम समयबद्ध पहुँचा सकें, चूँकि ये जो है बहुत ज़्यादा दिनों तक होल्ड नहीं कर सकते, तो अगर हम एक जगह से दूसरे जगह ले जा रहे हैं तो इसमें भी छोटे तब स्केल से लेके बड़े स्केल तक पूंजी लगा के।
हम्म। हम्म। मतलब वो पैकेजिंग और ये सब का काफ़ी अच्छा अगर ध्यान रख लें तो जो लॉस होता है, जो नुकसान होता है, वो नहीं होगा।
जी जी जी। नहीं हो पाए।
ठीक है मैडम, आप स्टूडियो में आई और Pradhanmantri Matsya Sampada Yojana के बारे में हमारे दर्शक भाइयों को इतनी अच्छी जानकारी दी। निश्चित ही आज का जो समय है कि युवा स्वयं का रोजगार स्थापित करें और रोजगार स्थापित करके अपना तो इनकम करें ही, दूसरे को भी एक तरह से रोजगार दें। आप स्टूडियो में आई और इतनी अच्छी जानकारी दी। जानकारी देने और बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।